हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है The Divine Talks में। और आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं भगवान शिव और माता सती के बारे में। जैसे कि हम सब जानते हैं कि भगवान शिव और माता सती कैसे मिली थी और कैसे उनका विवाह हुआ था। पर मैं जो ये नई कहानी सुन रहा हूँ वो काफ़ी अलग है और मैं चाहता हूँ ये कहानी आपको भी पता चले। तो शुरू करते हैं। तो ये कहानी शुरू होती है जब प्रजापति दक्ष की काफ़ी बेटियाँ थीं। सारी बेटियाँ उनकी गुणवान थीं, पर प्रजापति दक्ष को एक ऐसी बेटी चाहिए थी जो शक्ति संपन्न हो। तब प्रजापति दक्ष ने एक ताप शुरू किया। काफ़ी समय बाद उनको उनके ताप का फल मिलता है। कब? जब भगवती आदि शक्ति उनके सामने प्रकट होती है और कहती है कि दक्ष, मैं तुम्हारे ताप से खुश हूँ, मैं तुम्हारे घर में जन्म लूँगी और मेरा नाम सती होगा। और कुछ समय बाद भगवती आदिशक्ति उनके घर में जन्म लेती है। धीरे धीरे सती बड़ी हो रही थी और प्रजापति दक्ष को उनके विवाह की चिंता हो रही थी। तो प्रजापति दक्ष अपने पिता के पास जाते हैं, जो थे ब्रह्मदेव, और उनसे कहते हैं कि पिताजी, अब सती बड़ी हो रही है, मुझे उसके विवाह की चिंता हो रही है। और ब्रह्मदेव कहते हैं, सती आदि शक्ति है और शिव आदि पुरुष हैं, तो सती के लिए शिव ही अच्छे वर होंगे। ये बात सुन के प्रजापति दक्ष ने माता सती का विवाह भगवान शिव के साथ करा दिया। पर फिर कुछ ऐसी घटना हुई कि प्रजापति दक्ष के मन में भगवान शिव के लिए नफरत पैदा हो गई। वो घटना कुछ ऐसी थी कि एक बार भगवान ब्रह्मा ने एक सभा बुलाई और वो सभा का कारण था धर्म। उस सभा में सारे देवता आए थे, उनमें भगवान शिव भी थे। जब प्रजापति दक्ष सभा में आए तो सारे देवता उनको देखकर खड़े हुए और उन्हें प्रणाम किया, पर भगवान शिव ना खड़े हुए ना उनके प्रणाम किया। ये सब देख के प्रजापति दक्ष को अपमान हुआ कि सारे देवता मुझे देखकर खड़े हुए पर शिव नहीं हुए। फिर प्रजापति दक्ष शिव से बदला लेने के लिए समय ढूँढने लगे।
तो एक दिन प्रजापति दक्ष ने अपने घर में एक यज्ञ रखा था। प्रजापति दक्ष ने सारे देवताओं को बुलाया था, पर उन्होंने शिव और सती को नहीं बुलाया था। जब ये बात माता सती को पता चलती है कि उनके पिता ने एक यज्ञ रखा है तो उनका मन होता है जाने का, पर वो शिव से पूछे कैसे? भगवान शिव तो ध्यान में थे। कुछ समय बाद जब भगवान शिव ध्यान से बाहर आते हैं तो माता सती उनसे पूछती हैं, क्या मैं अपने पिता के घर जा सकती हूँ? उन्होंने एक यज्ञ रखा है। भगवान शिव मना कर देते हैं, बोल के कि आपके पिता ने हमको नहीं बुलाया है। तो माता सती कहती हैं कि इस यज्ञ में मेरी सारी बहनें आई हैं और हमें मिले हुए काफ़ी समय हो गया है, तो अगर आपकी हाँ हो तो मैं जा सकती हूँ। तो भगवान शिव कहते हैं कि ये समय अच्छा नहीं है और आपको तो पता ही है कि आपके पिता में से नफरत करते हैं, तो ऐसा ना हो कि वो आपको भी अपमान करें। माता सती का हठ था कि उनको जाना है, तो आखिर में जाके भगवान शिव ने उनको हाँ की, पर उनके साथ एक गण को भी भेजा जो थे नंदी देव। जब माता सती अपने पिता के घर पहुंची तो दक्ष ने उनको देखा और दक्ष बोले, तुम यहाँ क्यों आई हो? तुम यहाँ मेरा अपमान करने आई हो? ये सब सुनकर माता सती को बुरा लगा और वो सोचती हैं कि क्या मैं यहाँ आके गलत की? मेरे पति सही कह रहे थे, बिना बुलाए किसी के घर नहीं जाना चाहिए। और फिर प्रजापति दक्ष ने भगवान शिव को भी काफ़ी बुरा भला कहा। ये सब सुनकर माता सती को गुस्सा आया और उनकी आंखें लाल हो उठी और वो बोली कि मैं कैसी पत्नी हूँ जो अपने पति के बारे में इतना सब सुन रही हूँ। वो मेरे पति हैं। हर पत्नी के लिए उनका पति भगवान होता है। जो पत्नी अपने पति के लिए अपमान सुनती है उसको नर्क में भी जगह नहीं मिलती। मैं अब एक पल भी जीवित नहीं रह सकती। फिर माता सती ने अग्निकुंड में खड़ी हो गई और धीरे धीरे उनका शरीर जलने लगा। ये सब देखकर सारे देवता डर उठे। जब ये बात भगवान शिव को पता चलती है तो वो काफ़ी उदास और काफ़ी गुस्से में आ गए और उन्होंने वीरभद्रा को आदेश दिया कि वो जाके प्रजापति दक्ष का नाश कर दे और जो भी उनके बीच में आए उनका भी वो नाश कर दे।
तब वीरभद्रा ने बिल्कुल वही किया। जो भी प्रजापति दक्ष और वीरभद्रा के बीच में आया उसका नाश हुआ और आखिर में जाके वीरभद्रा ने प्रजापति का सर काट कर उनका नाश कर दिया। और फिर भगवान शिव उस यज्ञ में आए और माता सती का जला हुआ शरीर उठा लिए और पृथ्वी का चक्कर लगाने लगे। तो ये अवसर देखकर जो भी राक्षस थे वो पृथ्वी पर आक्रमण करने लगे, पृथ्वी का नाश करने लगे। तो ये देखकर सारे देवता डर गए और वो भगवान विष्णु के पास गए और इस संकट का हल पूछा। भगवान विष्णु कहते हैं कि ये संकट का हल सिर्फ भगवान शिव ही कर सकते हैं। और तब भगवान विष्णु ने अपना चक्र लिया और माता सती पर छोड़ दिया। जब भगवान विष्णु का चक्र जाके माता सती को लगा तब उनके शरीर का एक एक अंग कटने लगा और वो अंग पृथ्वी पे गिरने लगे। ये सब देख के भगवान शिव को काफ़ी गुस्सा आया और वो काफ़ी उदास हुए। फिर उस समय भगवान विष्णु उनके सामने प्रकट होते हैं और कहते हैं कि आप चिंता मत कीजिए, माता सती का फिर से जन्म होगा और वो माता पार्वती के रूप में आएंगी। ये सब सुन के भगवान शिव अपने पहले जैसे रूप में आ जाते हैं और वो इस पृथ्वी को बचाते हैं सारे राक्षसों का नाश करके। तो हमें एक ही चीज़ जाननी चाहिए कि समय किसके लिए नहीं रुकता है, चाहे वो एक मामूली सा इंसान हो या कोई महादेव, कोई महादेव नहीं, सॉरी। तो हमें इस कहानी से एक सीख पता चलती है। तो ऐसे ही हम इस पॉडकास्ट का अंत करते हैं और ये थी वो कहानी जो मैंने सुनी थी। तो आप सभी का धन्यवाद। जय सिया राम, राधे राधे, हर हर महादेव।